सीधा रुख करते हैं Durg का, जहां से हमारे संवाददाता सुबोध तिवारी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी सुबोध जी, बात करें आज शाम 7:15 की तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने वाले हैं। बात करें Durg की तो Durg से जो प्रत्याशी विजय बघेल के नाम की भी चर्चा मंत्रिमंडल में शामिल होने को लेकर आ रही है, इसको लेकर क्या कुछ पूरी जानकारी?
देखिए, बड़ी बात है मधु जी, अगर प्रधानमंत्री जी के शपथ को लेकर, पदभार को लेकर बात किया जाए और भारतीय जनता पार्टी के साथ जो घटक दल है, जो गठबंधन दल है, यानी कि पूरी एनडीए जो से लेकर बात की जाए और खासकर अगर Durg संभाग के परिप्रेक्ष्य में विजय बघेल के बारे में बात की जाए तो कहीं ना कहीं दूसरी बार जब सांसद कोई जनप्रतिनिधि बनता है, कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता बनता है, तो उसके लिए एक मार्ग खुल जाता है केंद्रीय मंत्री पद का। जी हाँ, एक बड़ी बात है कि किसी भी ऐसी संभावना है और बड़ी संभावना है कि विजय बघेल जी को भी मंत्री पद से नवाजा जा सकता है, कोई ऐसा विभाग दिया जा सकता है जो देश के कल्याण में काफी सहयोगी साबित होगा। दूसरी एक बड़ी बात है मधु जी, जो मैं खड़ा हूं यह भिलाई का वो संडे मार्केट बाजार का रोड है, जैसे जो कि पीछे अगर नेशनल हाईवे की बात करें तो नेशनल हाईवे का एक सुपेला ओवरब्रिज और अंडरब्रिज पुल है, उसके बाद यहाँ एक गदा चौक है और उसके आगे एक अंजनी चौक है। यहाँ पर लगातार कई वर्षों से हर रविवार अप्रवासी जो लोग हैं, जो बाहरी लोग हैं, चाहे महाराष्ट्र के हों चाहे उड़ीसा के हों, वहां के कुछ छोटे जो व्यापारी हैं वो सड़क पर घेर कर दुकानें लगाते थे, उसकी वजह से ये चक्का जाम हो जाता था। और कल से इसी बात को लेकर एक बार फिर निगम प्रशासन ने कार्रवाई शुरू कर दी है, बुलडोजर दौड़ाया है, एक मार्किंग की गई है कि इस मार्क से आगे, इस मार्किंग से आगे कोई भी अपनी दुकानें नहीं लगाएगा। और इसके बाद लगभग 2.5 से 3 किलोमीटर के इस मार्ग को साफ करवाया गया, कब्जा मुक्त करवाया गया, एक बड़ी बात है। और इसी तर्ज पर जब पिछले दिनों मधु जी, हमारे दर्शकों को ये याद होगा कि रायपुर के सीएसईबी के डिपो में एक बड़ी आगजनी की घटना हुई थी, भीषण आगजनी की घटना हुई थी और करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ था। तो ऐसे नुकसान से जिले के 9 और ऐसे डिपो हैं जहां पर सीएसईबी के ट्रांसफार्मर रखे जाते हैं और वहां उस ट्रांसफार्मर में ऑयल भरा होता है, फिर से कभी भीषण आगजनी की संभावना हो सकती है। तो एक रिपोर्ट तैयार की जा रही है नगर सेना विभाग, नगर जिला प्रशासन विभाग की तरफ से, एसडीआरएफ की पूरी टीम लगी है, अग्निशमन की टीम लगी है। तो ऐसे कम से कम 6-4 ऐसे अधिकारी हैं जो एक रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं जिसके तहत इस तरह की भीषण आगजनी की घटना दोबारा ना हो और किस तरह के फायर एक्सटिंग्विशर ऐसे डिपो में होने चाहिए। मधु
जी सुबोध जी, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।